तो इसमें हम देखते हैं कि मीरपुर में सन 1961 में आज से लगभग 150 वर्ष 150 वर्ष पहले की यदि हम बात करें तो गाँव के अधिकांश जो हिस्से थे वहाँ पर खेती की जाती थी। जो कुछ जंगल बचा हुआ था वो भी 1921 तक काट लिया गया। और सन 1921 के बाद मतलब पिछले 90 वर्षों के दौरान हम देखेंगे कि खेती की भूमि जो है वो बढ़ी नहीं है, लेकिन सन 1921 में प्रत्येक हेक्टेयर भूमि पर यदि हम बात करें तो लगभग तीन लोग आश्रित थे। मतलब सात सौ इकतीस जन, जनसंख्या थी, 731 व्यक्ति इस मीरपुर की जनसंख्या थी और वहाँ पर दो सौ छिहत्तर हेक्टेयर जो है वो कृषि योग्य भूमि थी, कृषि भूमि का विस्तार था। तो तब हम देखें कि लगभग तीन लोग वहाँ पर प्रति हेक्टेयर भूमि पर आश्रित हैं, लेकिन यही जो है वो 2011 की हम बात करेंगे तो 2011 में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर दो हज़ार दो सौ उन्यासी व्यक्ति जनसंख्या थी इस मीरपुर गांव की, लेकिन कृषि भूमि का विस्तार तो उतना ही है, दो सौ छिहत्तर हेक्टेयर। तो अब हम देख रहे हैं कि लगभग इस वर्ष के दौरान तीन गुना जो है वो आबादी बढ़ गई, क्योंकि अब एक एक हेक्टेयर भूमि में नौ लोग जो है वो आश्रित हैं, जिनका अब इतने लोगों का भरण पोषण जो है वो कैसे संभव हुआ, क्योंकि कृषि भूमि का विस्तार तो उतना ही है, लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ रही है। तो इसके लिए इस मैदानी इलाके में हम देखते हैं कि उपजाऊ मिट्टी का विस्तार तो है ही, और साथ ही साथ सिंचाई के जो साधन हैं वो भी पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर उपलब्ध हैं। तो हम देख रहे हैं, हमने तालिका के माध्यम से भी समझा है कि कृषि भूमि का विस्तार तो उतना ही था और जनसंख्या बढ़ रही है, तो उनके आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सिंचित भूमि का जो विस्तार है सिंचाई के माध्यम से गहन कृषि जो है वो की जा रही है और वर्ष में दो से तीन फसलों का जो है उत्पादन किया जाता है। तो इसके माध्यम से उतनी ही कृषि भूमि रहने के बावजूद हम जो है वो उत्पादन को बढ़ा रहे हैं और बढ़ती जनसंख्या की आवश्यकता की पूर्ति कर पा रहे हैं। तो हम देखते हैं कि गहन कृषि या उत्पादन को बढ़ाने के लिए यहाँ पर नलकूप के माध्यम से और सिंचाई का अधिक विस्तार किया गया। तो पहले जो था वो शासन के द्वारा, सरकार के ही द्वारा नलकूप की व्यवस्था की जाती थी, और अब जो है वो बिजली से चलने वाले हैंडपम्प जो सेट हैं या नलकूप हैं उनका और अधिक विस्तार जो है वो हो गया है।
तो अब समय बीतने के साथ यहाँ के जो बड़े किसान थे उन्होंने अपने खुद के निजी जो है वो पंप ले लिए, जिनके पास पर्याप्त मात्रा में भूमि थी और जो बड़े किसान थे उन्होंने स्वयं का अपना नलकूप जो है वो अपने खेतों में स्थापित कर लिया। तो अब हम ये देखेंगे कि इससे यहाँ के जो छोटे किसान हैं उन्हें अब बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इससे हर जगह बिजली से चलने वाले पंप सेट जो हैं वो स्थापित कर दिए गए हैं और अधिक मात्रा में। तो वो जो है वो ज़्यादा पानी खींचने से यहाँ पर जो भूमिगत जल की गहराई है वो लगातार नीचे जाती जा रही है, जिससे छोटे जो किसान हैं उनको नुकसान हो रहा है, क्योंकि भूमिगत जल का स्तर जो है वो निम्न होता जा रहा है और वो खुद के अपने जो पंप सेट हैं वो नहीं लगा सकते, तो उनके खेतों तक पानी कैसे पहुँचे। तो इस समस्या का भी मीरपुर में छोटे किसानों को सामना करना पड़ रहा है। अब हम देखते हैं मीरपुर में इस इस गांव में भूमि का वितरण कैसा है। तो बच्चों, इस बात को तो हम समझ ही गए हैं कि कृषि के लिए भूमि जो है वो कितनी आवश्यक है, लेकिन यदि हम मीरपुर में भूमि के वितरण की बात करेंगे या उस पर नज़र दौड़ाते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर भूमि का जो वितरण है वो बहुत असमान है। लगभग जो बड़े किसान हैं वो ऐसे हैं जिनके पास बहुत अधिक मात्रा में भूमि है और छोटे किसान जो हैं वो चूँकि उनके पास वो भूमिहीन है, भूमि की उपलब्धता नहीं है, इसलिए वो मजबूर हैं कि बड़े किसानों के खेतों में वो मजदूरी करके अपना जीवन यापन करते हैं। और ये खेती के लिए कितना आवश्यक है ये तो हम पिछली चर्चा में जान ही चुके हैं और इस तालिका के माध्यम से हम समझते हैं कि इस मीरपुर में भूमि का वितरण छोटे और बड़े किसानों के पास किस प्रकार का है। बच्चों, अब हम मीरपुर में जो उत्पादन का संगठन है वो किस प्रकार का है इस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। इस गांव में उत्पादन की जो पूरी प्रक्रिया है उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ भूमि, पानी और श्रम, ये तीन जो हैं वो उत्पादन के कारक हैं और हमें पता है कि कृषि कार्य में बहुत अधिक कड़ी मेहनत की आवश्यकता होती है और परिवार के जितने भी सदस्य हैं उनकी मदद से किसान जो है वो अपने खेत में काम करते हैं, जो छोटे किसान होते हैं। और मध्यम और बड़े किसान जो हैं वो तो अपने खेत में मजदूरों का प्रयोग करते हैं और जितने भी कृषि से संबंधित कार्य हैं वो उन मजदूरों के माध्यम से कराते हैं।
यहाँ पर खेत में जो काम करने वाले मजदूर हैं वो ऐसे कृषक हैं जे जो भूमिहीन हैं, मतलब भूमिहीन परिवार से हैं, उनके पास किसी भी प्रकार की भूमि नहीं है और है भी तो बहुत कम मात्रा में। इसके लिए वो अपनी जो मजदूरी है या जो नगद या वस्तु में जो प्राप्त वो करते हैं आय, उसे अभी कभी-कभी वो अपने भोजन के लिए उपयोग कर लेते हैं, मतलब उनकी जो दैनिक आवश्यकताएं हैं उनके प्रयोग में लाते हैं, जिसके एवज में वो कम मजदूरी में कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब हम ये देखते हैं कि इस गांव में जो खेत हैं वो मजदूरों के बीच काम के लिए यहाँ पर बहुत अधिक कड़ी जो प्रतिस्पर्धा है, कंपटीशन इनके बीच में होता है, इसलिए लोग यहाँ पर बहुत कम मजदूरी में भी कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम देख रहे हैं कि भूमिहीन कृषक कम है या छोटे किसान जो हैं वो अधिक मात्रा में हैं, इसलिए अपने जीवन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए सभी को काम की तलाश होती है। तो बेरोजगार जो हैं वो बहुत अधिक हैं या जिन्हें कार्य की आवश्यकता है आय के लिए, ऐसे लोग बहुत अधिक हैं, जिसके कारण यहाँ पर प्रतिस्पर्धा या कंपटीशन बहुत होता है और लोग जो हैं वो कम से कम मजदूरी में कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं। बड़े किसान, बड़े किसान जो हैं वो ट्रैक्टर, थ्रेशर या हार्वेस्टर इस टाइप की मशीनों का प्रयोग करने लगे हैं, जिसके कारण मजदूरों की आवश्यकता जो है वो खेतों में कम पड़ती है। और आधुनिक खेती के लिए हम देखेंगे कि जो अधिक उपज देने वाली बीजों की किस्में हैं या सिंचाई सुविधाओं का विस्तार है, उर्वरक और कीटनाशकों को जो है वो आवश्यकता से अधिक मात्रा में अब प्रयोग किया जाने लगा है। और जो छोटे किसान होते हैं वो यहाँ पर अधिक मात्रा में हैं, जिनकी संख्या अधिक है, और वो इस प्रकार के बीज, कीटनाशक, उर्वरक या सिंचाई सुविधाओं को अपने खेत में नहीं लगा सकते या उसका वो जो लागत है उसका वहन वो नहीं कर सकते, जिसके कारण छोटे किसान जो हैं, छोटे किसानों के विपरीत हम देखेंगे कि जो मध्यम और बड़े किसान होते हैं वो अपने खेतों से जो उत्पादन होता है उससे बहुत अधिक मात्रा में वो बचत प्राप्त करते हैं और इसीलिए वो खेतों के लिए आवश्यक जो पूंजी, बीज, उर्वरक या सिंचाई साधन जो हैं या मजदूरों को दिए जाने वाला वेतन है, इन सब की व्यवस्था वो बहुत आसानी से कर लेते हैं। इस गांव में सभी बड़े किसानों के पास ट्रैक्टर है और वे अपने खेतों में हल चलाने के लिए या बुआई के लिए इसका प्रयोग करते हैं, और जो छोटे किसान हैं वो ट्रैक्टर को किराए पर लेते हैं, जिसके कारण उसकी लागत उनकी और ज़्यादा बढ़ जाती है। और इससे ज़्यादा हम देखेंगे कि उनमें ज़्यादातर जो हैं उनके पास, इन छोटे किसानों के पास थ्रेशर या हार्वेस्टर जैसी मशीनें नहीं हैं, तो ऐसे किसानों के पास अपने जो हम कहें कि सिंचाई के लिए ट्यूबवेल या हार्वेस्टर, इन सभी मशीनों का प्रयोग नहीं हो पाने के कारण इनकी लागत भी जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि ये सारे मशीन जो है वो अपने किराए पर लेकर आते हैं। तो हम ये देखें कि इस गांव में छोटे और बड़े किसानों के बीच बीच में हमको कितनी असमानता देखने को मिलती है और यहाँ इनके पास जो उपलब्ध सुविधाएं हैं उनमें कितना असमान वितरण है, जिन, जिसके कारण हम देखेंगे कि इनके जो उत्पादन लागत भी बहुत ज़्यादा असमान है। उत्पादन में आने वाली लागत और उत्पादन से होने वाली बचत, इन दोनों में बहुत ज़्यादा असमानता देखने को मिलती है, जिसके कारण आय से संबंधित असमानता भी इन छोटे और बड़े किसानों के बीच में यहाँ पर इसका अंतर बहुत अधिक है। इसके अलावा यहाँ रहने वाले जो लोग हैं वो डेयरी व्यवसाय भी करते हैं। मतलब यहाँ पशुओं को पाला जाता है और पशुओं से जो दूध और दूध से निर्मित जो पदार्थ है वहाँ पर पास स्थित जो जहांगीराबाद है उस शहर में उसे बेच देते हैं और वहाँ से बुलंदशहर और दिल्ली जैसे स्थानों में इन दूध और दूध से बने पदार्थों की आपूर्ति जो है वो की जाती है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ से जहांगीराबाद, मीरपुर से जहांगीराबाद के बीच परिवहन सुविधाओं का भी विस्तार हुआ है, जैसे टैक्सी है, जीप है, ऑटो है, रिक्शा है। तो इसके कारण भी यहाँ पर लोगों को आजीविका के लिए पर्याप्त साधन जो है वो उपलब्ध हो पाए हैं। बच्चों, अब हम बात करते हैं भारत के तीसरे प्राकृतिक स्वरूप, जिसे हम प्रायद्वीपीय पठार कहते हैं। उत्तर में हिमालय का पर्वतीय प्रदेश, उसके बाद उसके दक्षिण में निचले हिस्से में आ, हमने बात की उत्तर के विशाल मैदान की, और विशाल मैदान के दक्षिण में या हम कहें कि भारत के लगभग मध्य में जो है वो प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है। भारत का एक ये बहुत बड़ा हिस्सा प्रायद्वीपीय पठार जो है प्राकृतिक स्वरूप का ये कवर करता है। और हम देखेंगे इसका जो विस्तार है वो उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत श्रृंखला और कच्छ से होते हुए लगभग यमुना और गंगा के समानांतर, और पूर्व में हम देखेंगे तो राजमहल की पहाड़ियों के साथ और उत्तर पूर्व में शिलांग पठार तक, और पूरे समस्त दक्षिणी प्रायद्वीप में इसका विस्तार हुआ है। और हमें पता ही है, हमने पहले भी चर्चा की है कि ये जो भूभाग है, पठारी हिस्सा, प्रायद्वीपीय पठार का जो ये हिस्सा है, ये भारत का प्राचीनतम भूभाग है, जो हमने पहले भी चर्चा की है कि गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड और जो पेंजिया महाद्वीप था जिसके अलग होने से ये दो हिस्सों में बढ़ गया था, अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड। तो भारत का ये प्रायद्वीपीय पठार वाला हिस्सा जो है गोंडवाना लैंड का ही भाग है और इसलिए हम देखेंगे कि ये पूरा विशाल प्रायद्वीपीय पठार भारतीय प्लेट का हिस्सा है जो कि पहले प्राचीन समय में गोंडवाना लैंड के नाम से जाना जाता था। और ये पूरे दक्षिण एशिया का सबसे प्राचीनतम भू, भू भाग है या भूखंड है। इसका विस्तार यदि हम देखें तो लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में इसका विस्तार जो है वो देखने को मिलता है। चूँकि ये सबसे प्राचीन भूभाग है इसलिए ये प्राचीनतम कठोर शैलों से बना है, जिसमें प्रमुख रूप से हम बात करें तो आग्नेय और कायांतरित जो शैलें हैं जैसे ग्रेनाइट है, बेसाल्ट है, नीस और सिस्ट, इस टाइप की चट्टानों से ये बना हुआ है। यदि हम हाँ इसके सीमांत भागों को छोड़ दें तो अधिकतर इसके हिस्से में हम देखेंगे कि समुद्रों का जो अतिक्रमण है वो यहाँ पर नहीं हुआ है। वैज्ञानिकों की यदि माने तो हम देखते हैं कि लाखों वर्ष पहले भारतीय प्लेट जो है वो धीरे-धीरे गोंडवान भारतीय प्लेट या जिसे हम गोंडवाना लैंड कहते थे वो धीरे-धीरे खिसकते हुए उत्तर के यूरेशियाई प्लेट से जाकर टकरा गई और इसके टकराने से वर्तमान स्थिति में ये भूभाग जो है वो पहुंचा है। यूरेशियाई प्लेट के टकराने से, यूरेशियाई प्लेट के टकरा जाने से और उसके विस्थापित होने से भू अवतलन के कारण जो अभी वर्तमान प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है उसका निर्माण हुआ है। भूगर्भिक हलचलों के कारण हम देखेंगे कि इस प्रायद्वीपीय पठार में कुछ भ्रंश और दरारें भी उत्पन्न हो गई हैं और इस भ्रंश और दरारी घाटी से ही नर्मदा और ताप्ती जैसी नदियों का अपवाह भी हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर जो दक्कन का पठार है वो लावा निर्मित है पूरी तरह से, इसलिए काली मिट्टी का क्षेत्र है। आ, हमें पता है कि इतिहास में यहाँ पर एक बहुत बड़े पैमाने पर ज्वालामुखी का विस्फोट हुआ था और उससे अंदर से मैग्मा का जो है वो धरातल पर लावा के रूप में प्रवाह हुआ, जिससे इस दक्कन के पठार का निर्माण हुआ है। अब आ, हम ये देखते हैं कि पहले तो ये प्रायद्वीपीय पठार जो है वो बहुत हिमालय जैसे कि अस्थिर है तो इसे स्थिर प्राय माना जाता था। लेकिन जब से उन्नीस सौ अंठानवे में महाराष्ट्र के लातूर में और वर्ष 2004 में कच्छ और भुज का जो भूकंप आया, उससे अब इसकी जो हम इस बात की पुष्टि नहीं कर सकते कि ये पूरी तरह से एक स्थिर भूभाग है। इसके अस्थिर होने के ये हमें कुछ प्रमाण इन वर्षों में देखने को मिले हैं। अब प्रायद्वीपीय पठार को मुख्य रूप से हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला मध्यवर्ती उच्च भूमि है और दूसरा है दक्कन का पठार।
तो पहले हम बात कर लेते हैं मध्यवर्ती उच्च भूमि पर। मध्यवर्ती उच्च भूमि जो है इसका विस्तार विंध्याचल श्रेणी के उत्तर में है और इसका, इसके जो उत्तर पश्चिमी छोर पर अरावली पर्वत है और विंध्याचल, विंध्याचल श्रेणी और अरावली के मध्य में मालवा का पठार, उत्तर में बुंदेलखंड का पठार और पूर्व में बघेलखंड का पठार और एकदम पूर्व वाले स्थिति में, पूर्वोत्तर स्थिति में हम देखें तो छोटा नागपुर का जो पठार है वो स्थित है। सामान्य रूप से ऐसे तो हम देखते हैं कि पूरे प्रायद्वीपीय पठार का जो ढाल है वो दक्षिण पूर्व की तरफ है, इसीलिए सभी नदियां जो हैं वो इसी ओर प्रवाहित होती हैं। लेकिन यदि हम मध्यवर्ती उच्च भूमि की ही बात करें तो इस उच्च भूमि का जो ढाल है वो उत्तर पूर्व की ओर है। जो यहाँ पर प्रमुख नदियां हैं जो चंबल, बेतवा, सोन, इनकी बहाव की दिशा के आधार पर हमें ये पता चलता है कि मध्यवर्ती उच्च भूमि का ढाल जो है वो उत्तर पूर्व की तरफ है। इस भूमि, प्रायद्वीपीय पठार के इस भूभाग की अपनी अलग ही विशेषताएं हैं। जैसे मालवा की मिट्टी जो है वो काली है, जो कपास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हमें पता है कि कपास के उत्पादन के लिए काली मिट्टी बहुत आवश्यक होती है। जो हम बुंदेलखंड की बात कर रहे हैं तो बुंदेलखंड का जो धरातल है वो बहुत अधिक उबड़-खाबड़ है। इसके पश्चिमी भाग में हम देखेंगे कि बीहड़ का बहुत विहंगम दृश्य देखने को मिलता है। और साथ ही जब हम बघेलखंड के पठार की बात करें तो बघेलखंड का जो पठार है वो मुख्य पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इसके जो बड़े भूभाग की हम बात करें तो जैसे विंध्याचल है या कैमूर श्रेणियां हैं, इनका यहाँ पर विस्तार देखने को मिलता है। और ठीक यही स्थिति छोटा नागपुर के पठार की भी है, जिसके उत्तर में राजमहल की पहाड़ियाँ और उत्तर में हजारीबाग और दक्षिण में कोल्हन की पहाड़ियाँ हैं। यदि हम इस मध्यवर्ती उच्च भूमि की बात करें तो हम देखेंगे इसमें जो छोटा नागपुर का पठार है वो खनिज संपदा की दृष्टि से बहुत अधिक धनी है। जिसमें हम बात करें दामोदर घाटे की तो हमें पता है यहाँ पर लौह अयस्क, इसके साथ ही साथ कोयला क्षेत्र में ये बहुत ज़्यादा धनी है, बॉक्साइट है, चूना पत्थर है। इस प्रकार पूरे खनिज संसाधन के दृष्टिकोण से देखेंगे तो पूरा छोटा नागपुर का पठार जो है यहाँ पर बहुत अधिक इसके भंडार विस्तृत रूप में हमें देखने को मिलते हैं। इसके बाद हम बात करें पठार की दूसरी, पठार का जो दूसरा भूभाग है ये है दक्कन का पठार। इस पठार का जो विस्तार है वो ताप्ती नदी के दक्षिणी तट से दक्षिण में नीलगिरी की पहाड़ी तक और पश्चिम में पश्चिमी घाट से पूर्व में पूर्वी घाट तक इस दक्कन के पठार का विस्तार है।
इस पूरे दक्कन का पठार के क्षेत्रफल की यदि हम बात करें तो ये लगभग सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है और इसकी जो आकृति है वो त्रिभुज के आकार की है, त्रिभुजाकार है। इसके अंतर्गत हमारा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल और ये जो पूरे राज्य हैं, कुछ के पूरे राज्य और कुछ के कुछ राज्यों के कुछ भाग जो हैं वो इस दक्कन के पठार के अंतर्गत शामिल हैं। ये जो त्रिभुज की आकृति हम कहें कि इसकी एक भुजा जो है वो पूर्वी घाट से होकर गुजरती है और इसमें नीलगिरी से राजमहल, ये जो पूर्वी घाट से होकर गुजरती है ये नीलगिरी से राजमहल पहाड़ी को जोड़ती है। इसकी दूसरी भुजा जो है वो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी और महादेव जो पहाड़ियां हैं और मैकल की पहाड़ियां, इन तीनों को जोड़ती है, इससे या इससे होकर गुजरती हैं। और इस त्रिभुज की जो तीसरी भुजा है वो सह्याद्री पर्वत श्रेणी है, जिसे पश्चिम में स्थित होने के कारण पश्चिमी घाट भी कहा जाता है। सह्याद्री पर्वत श्रेणी की हम विशेषता देखेंगे कि इसकी ऊंचाई जो है वो कहीं-कहीं पर कम है और इसमें ऊंचे और चौड़े जो भाग हैं उसे घाट के नाम से जाना जाता है। इन घाटों से ही हम देखेंगे कि पठारी तथा समुद्र तटीय क्षेत्र के बीच में आवागमन या वहाँ पर जो परिवहन है वो बहुत आसानी से हो पाता है। और उत्तर से दक्षिण की तरफ क्रमशः थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट, ये तीन जो दर्रे कहें या घाट जिन्हें कहा जा रहा है वो ये तीनों जो है वो यहाँ पर प्रसिद्ध हैं। पूर्वी घाट, पूर्वी घाट जो है वो पूर्वी तट के समानांतर महानदी की घाटी से नीलगिरी, नीलगिरी की पहाड़ी तक लगभग 800 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। और पश्चिमी घाट एवं पूर्वी घाट जो है वो दक्षिण में जो है, दक्षिण में नीलगिरी की पहाड़ी से मिल गए हैं। महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी आदि जो नदियां हैं वो उन्होंने पूर्वी घाट को काट कर पूर्व की ओर ये बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती हैं। ये बहुत ही उपजाऊ डेल्टा का निर्माण भी करती हैं ये नदियां। प्रायद्वीपीय पठार का जो उत्तर पूर्वी भाग है वो छत्तीसगढ़ बेसिन के नाम से जाना जाता है। इस बेसिन का ढाल जो है वो पूर्व की ओर है और महानदी जो है ये पूरा जो बेसिन है वो महानदी जल प्रवाह क्षेत्र के अंतर्गत आता है। नदियों ने इसमें बहुत अधिक उपजाऊ काप मिट्टी का विस्तार किया है और इसका उत्तर और उत्तर पूर्वी भाग जो है वो पठारी है, जिसे स्थानीय रूप में यहाँ पर जशपुर का पठार, धर्मजयगढ़ का पठार, रायगढ़ का पठार इन नामों से जाना जाता है। उत्तर पश्चिम में हम देखेंगे तो इसका उत्तर पश्चिम भाग जो है वो छुरी की पहाड़ी और पश्चिम भाग में मैकल पर्वत श्रेणी का विस्तार हमें देखने को मिलता है। इस बेसिन के दक्षिण में बस्तर की उच्च भूमि है, जिसे दंडकारण्य का पठार भी कहते हैं, और यहाँ पर बैलाडीला और दल्ली राजहरा का जो क्षेत्र है वो उच्च किस्म के सर्वोत्तम किस्म के लौह अयस्क के लिए विश्वविख्यात है। चूना पत्थर और बॉक्साइट की हम हम, हम बात करें तो चूना पत्थर और बॉक्साइट भी यहाँ पर प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। ये पूरा क्षेत्र जो है वो भूगर्भिक गुफाओं के लिए भी प्रसिद्ध है। कुटुमसर की गुफा, आपने नाम तो सुना ही होगा, शायद आप जा पाए या नहीं जा पाए होंगे, लेकिन कुटुमसर की गुफा जो है वो चूना पत्थर से निर्मित जो आंतरिक गुफा है उसके लिए विश्वविख्यात है, जिसे इसके निक्षेपण से बनने वाली जो स्थलाकृति है स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट, ये यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, जो एक बहुत ही सुंदर प्राकृतिक स्थलाकृति होती है। अब हम मेघालय में पश्चिम से पूर्व की तरफ जब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं, पर्वत श्रृंखलाएं गारो, खासी और जयंतिया मिलती हैं, जिस पर जो मासिनराम नाम का जगह स्थित है। हमें पता है कि यहाँ पर ये विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। बच्चों, आप अपने छत्तीसगढ़ में जब हम बस्तर की बात कर रहे हैं और मैंने जैसा बताया कि यहाँ पर चूना पत्थर से जो निर्मित स्थलाकृति, जो विश्व में हम एशिया की यदि बात करते हैं तो एशिया का सबसे सुंदर चूना पत्थर से निर्मित जो स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट, ये प्राकृतिक स्थलाकृति है, ये बहुत ही सुंदर जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। और यदि आपको कभी मौका मिले तो आपको ये ज़रूर देखने जाना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि ये स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट क्या है, तो कुटुमसर गुफा में जो आ, ये स्थलाकृति देखने को मिलती है, भूगर्भिक स्थलाकृति, ये चूना प्रधान क्षेत्रों में मिलता है। चूना प्रधान क्षेत्रों में जब भूगर्भिक जल लटकते हुए चूने के स्तंभ के रूप में जब इसका जमाव होता है तो हम इसे आशुताश्म या स्टैलेक्टाइट कहते हैं। और ये, जब ये धरातल से छत की ओर बढ़ते स्तंभ के रूप में होता है तो इसे निश्चुताश्म या स्टैलेग्माइट कहा जाता है। और जहाँ पर ये स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट दोनों मिल जाते हैं, ये दोनों स्तंभ मिल जाते हैं, तो कंदरा स्तंभ का निर्माण होता है। और इस पिक्चर के माध्यम से इस बहुत ही सुंदर प्राकृतिक स्वरूप को आप देख पाएंगे और देख पा रहे हैं। और मेरे विचार से आपके मन में ज़रूर ये खलबली मच रही होगी कि कब आप इस सुंदर प्राकृतिक स्वरूप को देखने जाएं।
और बच्चों हमारे बस्तर में ही जो इंद्रावती नदी प्रवाहित होती है उसमें जो चित्रकूट जलप्रपात बनता है वो हमें पता है कि भारत के नियाग्रा के नाम से ये प्रसिद्ध है, क्योंकि ये भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। ये भी एक बहुत ही सुंदर जलप्रपात है जो देखने में बहुत ही मनोहर दृश्य, एक मनोरम दृश्य जो है वो प्रस्तुत करता है। इसके अलावा हमारे छत्तीसगढ़ में इसी प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत या दक्कन के पठार के अंतर्गत हम बात करें तो कुछ पठारी क्षेत्र हैं, पाट पठारी क्षेत्र जिसे हम कहते हैं। या चूँकि इसका जो धर, धरातल है ऊपर समतल है, लेकिन जो किनारे हैं वो सीढ़ी नुमा हैं, जिसे हम पाट प्रदेश कहते हैं। जैसे कि हमारे मैन पाट, जारंग पाट, जशपुर पाट और सामरी पाट, जो हमारे छत्तीसगढ़ का उत्तर पूर्वी क्षेत्र है, ये एक पाट प्रदेश के रूप में विस्तृत है, जो इसी दक्कन के पठारी क्षेत्र का एक भाग है। बच्चों, पश्चिमी घाट का ये जो पूर्वी क्षेत्र है, पूर्वी भाग है, इक्यावन हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में एक दक्कन ट्रेप की चट्टानों का यहाँ पर विस्तार पाया जाता है। इस पश्चिम घाट के पूर्वी हिस्से में दरारी उद्गार से निर्मित लावा का मैदान का विस्तार है, जहाँ इस पूरे क्षेत्र में काली मिट्टी का जो विस्तार है वो पाया जाता है, जो कि कृषि के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है और साथ ही साथ यहाँ पर बहुत से खनिज संसाधनों के भी भंडार यहाँ पर देखने को मिलती हैं। क्या आप जानते हैं दक्षिण पठार के इन महत्वपूर्ण तीन स्वर्ण खदान क्षेत्रों के विषय पर, जिसमें हम बात करते हैं पहला कर्नाटक का कोलार स्वर्ण क्षेत्र, कर्नाटक में ही हट्टी स्वर्ण क्षेत्र और आंध्र प्रदेश का रामगिरी स्वर्ण क्षेत्र। ये दक्षिण पठार के महत्वपूर्ण तीन आ, सोने के क्षेत्र यहाँ पर देखने को मिलते हैं। भारत का जो 90% खनिज पदार्थ है आ, उसका 60% कपास, 70% सूती वस्त्र और चीनी का लगभग 65% उत्पादन जो है वो इस पठारी भाग में ही होता है। यदि हम प्रायद्वीप के औद्योगिक समूह की बात करें, महत्वपूर्ण औद्योगिक समूहों की, तो इसमें दामोदर घाटी औद्योगिक समूह और दूसरा बेंगलुरु, कोयम्बटूर और मदुरई औद्योगिक समूह जो है वो महत्वपूर्ण है। पूरा पठार खनिज संपदा से भरा हुआ है। आइए हम बात करते हैं इस पठार में खनिज संपदा के विषय में और उसके उत्खनन के विषय पर। प्रायद्वीपीय पठार में हम देख रहे हैं कि कोयले के अलावा लौह अयस्क, बॉक्साइट और चूने के पत्थर और बहुत से खनिज संसाधन के जमाव हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब हम ये देखते हैं कि जब हम खदानों की बात कर रहे हैं या इन खदानों में इन खनिजों के निक्षेप की हम बात कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि इन खदानों में उत्खनन का कार्य कैसे किया जाता है, मजदूर यहाँ कैसे काम करते हैं, उनकी सुरक्षा किस प्रकार से होती है और ये, अ, खदानों में इतनी गहराई तक और इतने अंधेरे क्षेत्र में जाकर कैसे कार्य करते हैं। तो इसके लिए आइए हम चलते हैं झारखंड के झरिया कोयला क्षेत्र में एक खदान के अंदर और इस, आ, इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, वो जो प्रक्रिया है खदान में, अ, खनिज के उत्खनन के कार्य की, या अभी हम कोयला के उत्खनन के संबंध में बात कर रहे हैं, तो इससे संबंधित प्रक्रिया कैसे होती है और मजदूर इससे संबंधित कार्य कैसे करते हैं। बच्चों, उत्खनन कैसे होता है और खदान में मजदूर अंदर कैसे काम करते हैं, इसे जानने के लिए आइए हम चलते हैं झारखंड के धनबाद जिले में। धनबाद में एक, अ, कोयला की खदान है जिसे झरिया कोयला क्षेत्र कहा जाता है। ये एक विस्तृत कोयला क्षेत्र है। यहाँ जमीन के नीचे कोयले के विशाल भंडार हैं। यहाँ जमीन के नीचे से कोयला निकालने के लिए एक लंबी सुरंग बनाई गई है। आइए हम देखते हैं ये सुरंग किस प्रकार से बनाई जाती है। हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यहाँ सैकड़ों मजदूर जो हैं, अ, स्टील की टोपी पहनकर कोयला निकालने का काम करते हैं। नीचे खदान में बहुत अधिक अंधेरा होता है, अन-, घनघोर अंधकार छाया रहता है, जिसके कारण काम करने के लिए इन्हें प्रकाश या रोशनी की आवश्यकता होती है। इसलिए काम करने के लिए ये या तो अपने हाथ में ये मजदूर बैटरी चलित लैंप लिए हुए हैं और कुछ लोग जो हैं वो टोपी के अगले हिस्से में लैंप लगाकर काम कर रहे हैं। कोयला निकालते समय सुरंग में ऊपर से पत्थर या चट्टान गिरने का भी डर होता है और इसी से बचने के लिए यहाँ के जो मजदूर हैं वो स्टील की टोपी पहनते हैं। सुरंग की छत को गिरने से रोकने के लिए यहाँ लकड़ी और लोहे के खंभे और बीम भी लगाए गए हैं। कोयला जो है वो चट्टान की तरह बहुत ज्यादा कठोर होता है और इसे निकालने के लिए बारूद से तोड़ा जाता है इसे, और फिर, अ, इन्हें टोकरियों में भरा जाता है और ट्रॉली के डिब्बों में, टोकरियों में भरकर ट्रॉली के डिब्बों में भर दिया जाता है। ये ट्रॉलियां पटरी पर चलती हैं और इन्हें शाफ्ट के रास्ते लोहे की चेन से खींचकर बाहर लाया जाता है। यहाँ से कोयले को धुलाई के लिए वॉशरी में ले जाया जाता है। जमीन के नीचे काम करना जो है, जो मजदूर या जो कर्मचारी खदान में जाते हैं उनके लिए ये बहुत ज़्यादा जोखिम भरा होता है, क्योंकि हम आए दिन खदानों में दुर्घटनाओं की बात सुनते हैं।
और यहीं इसी धनबाद ज़िले में ही सन 1975 में जो कोयला क्षेत्र है, है वहाँ पर चासनाला खदान में कोयले की दीवार गिर जाने से खदान में अचानक बाढ़ आ गई और बाढ़ का जो पानी है वो इतना तेज़ी से भर गया कि लगभग वहाँ खदान में जो काम कर रहे थे वो 400 से भी अधिक मजदूर डूबकर मर गए। तो हम आए दिन इस बात को सुनते हैं, इस प्रकार की घटनाओं को सुनते हैं और हम इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतने अंधेरे सुरंग में जो मजदूर कार्य करते हैं कोयले की खदान में और एक तो दीवार के गिरने का डर होता है और साथ ही साथ इस प्रकार के बाढ़ आ जाने से भी जो वहाँ के मजदूर हैं वो एक बहुत ही जोखिम भरा काम जो है अंदर जाकर करते हैं। इसके साथ ही साथ वहाँ से जो धुआँ और विषैली गैसें निकलती हैं उससे भी उनके फेफड़े के डैमेज होने का या अनेक प्रकार की सांस से संबंधित बीमारियाँ होने का भी उनके लिए बहुत अधिक खतरा बना रहता है। बच्चों, यदि हम बात करें भारत में जब अंग्रेज़ों का शासनकाल था और स्वतंत्रता से लगभग 20 वर्ष के बाद तक यदि हम देखें तो वहाँ पर जो खदान होते थे हमारे देश में, वहाँ पर ठेकेदार और निजी कंपनियाँ जो थी वो इन खदानों को चलाती थी। तब सुरक्षा की उतनी उचित व्यवस्था नहीं होती थी। बाद में सरकार ने इन खदानों को अपने हाथ में ले लिया। तब से चासनाला जैसी जो दुर्घटनाएँ जो भी हमने देखी वो बहुत कम होती हैं और खदानों में तो जो काम करने वाले मजदूर होते हैं उन्हें ये दुर्घटनाएँ तो कम होंगी, लेकिन वहाँ पर उन्हें धूल में काम करने से फेफड़े की बीमारी होने का खतरा बहुत अधिक बना रहता है। और साथ ही साथ ये मजदूर जो हैं वो बहुत कम मेहनताने या मजदूरी में और जोखिम से भरा हुआ काम करते हैं, जिससे उनके स्वास्थ्य पर भी बहुत अधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। हमने देखा कि ये जो प्रायद्वीपीय पठार है वो पूरा खनिज संपदा के दृष्टिकोण से या खनिज संसाधन के संबंध में बहुत ज़्यादा धनी है। यहाँ पर विपुल भंडार जो है वो देखने को मिलते हैं। और अभी हमने देखा कि चूँकि बहुत अधिक खनिज संसाधनों के भंडार हैं यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर औद्योगिक समूह भी एक विशाल समूह में उद्योगों की स्थापना यहाँ पर की गई है। अब चूँकि उद्योग जहाँ पर भी स्थापित किए जाएँगे तो वहाँ पर ऊर्जा के लिए आवश्यकता होगी हमें ऊर्जा के रूप में किस चीज़ की, तो चूँकि यहाँ पर कोयला बृहद मात्रा में या बहुत बृहद भंडार यहाँ पर देखने को मिलते हैं, इसलिए उद्योगों के लिए ऊर्जा के रूप में कोयला तो यहाँ पर मिल ही जाता है। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ पर बहुत से बांध जो हैं उनका निर्माण किया गया है, जिससे पन बिजली के रूप में भी उद्योगों को ऊर्जा की प्राप्ति यहाँ पर हो जाती है। और यही कारण है खनिज संसाधन और ऊर्जा की उपलब्धि के कारण यहाँ पर उद्योग भी जो हैं वो बहुत अधिक विकसित अवस्था में हमें देखने को मिलते हैं। बच्चों, आइए अब हम भारत के अगले महत्वपूर्ण प्राकृतिक स्वरूप की बात करें, जिसे हम समुद्र तटीय मैदान कहते हैं। अगर आप कभी समुद्र के तटीय क्षेत्र में गए होंगे तो वहाँ से आपने समुद्रों में उठती हुई जो ऊंची ऊंची लहरें हैं उनका आनंद जरूर लिया होगा, चाहे आप पुरी गए हों या विशाखापट्टनम। ये हमें कितना आकर्षित करती हैं और हमें कितना अधिक जो है आनंद का अनुभव कराती हैं। स्पेशली हम देखेंगे कि जब गर्मियों के मौसम होते हैं तो जब हम इन तटीय क्षेत्रों में जाएंगे तो हमें बहुत ही आनंद की अनुभूति होती है। अब हम बात करते हैं कि हमारे भारत में इनका विस्तार कहाँ पर है। तो अगर आप इस मानचित्र में देख रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि भारत का जो दक्षिणी क्षेत्र में जो विस्तार है, जहाँ पर ये तीन ओर से समुद्रों से घिरा हुआ है, तो हम पश्चिम की तरफ देखेंगे अरब सागर है और पूर्व की तरफ बंगाल की खाड़ी है। तो पश्चिम में पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच में पश्चिमी तटीय मैदान का विस्तार है एक सक्रिय पट्टी के रूप में। और यदि हम पूर्व में चले जाएं तो बंगाल की खाड़ी और पूर्वी घाट के मध्य में जो एक सक्रिय पट्टी के रूप में फैला हुआ है उसे हम पूर्वी तटीय मैदान के नाम से जानते हैं। यदि हम पश्चिमी तट के बारे में थोड़ी चर्चा कर ले तो देखते हैं इस तट का जो उत्तरी भाग है इसे कोंकण तट के नाम से जाना जाता है, जहाँ जो मुंबई और गोवा में फैला हुआ है। मध्य भाग कन्नड़ तट या कन्नड़ का मैदान कहा जाता है और दक्षिणी भाग जो है वो मालाबार तट के नाम से जाना जाता है। और यही हम पूर्वी तटीय मैदान को देखें तो इसका उत्तरी भाग उत्तरी सरकार तट और दक्षिणी भाग जो है वो कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। ये भी एक बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र है। प्रायद्वीपीय पठार के दोनों ओर हम देखें तो सागर से लगे हुए सटे हुए जो सक्रिय तटीय मैदान हैं इन्हें हम समुद्र तटीय मैदान कहते हैं। और सह्याद्री घाटी के पश्चिम में यदि हम देखें तो गुजरात के कच्छ और काठियावाड़ से मुंबई से गोवा होते हुए केरल के दक्षिणी छोर तक पश्चिमी तटीय मैदान का विस्तार है। अभी जो हमने चर्चा की कोंकण, कन्नड़ और मालाबार तट, इसके विषय में देखें तो ये पूरा गुजरात के कच्छ काठियावाड़ होते हुए केरल के तटीय मैदान तक फैला हुआ है। यदि हम पूर्वी तटीय मैदान को देखें तो ये गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा से लेकर महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इनके डेल्टाई क्षेत्रों को जोड़ते हुए कन्याकुमारी तक फैला हुआ है पूर्वी तटीय मैदान।
कन्याकुमारी में दोनों जो मैदान हैं, पश्चिमी तटीय मैदान और पूर्वी तटीय मैदान, ये दोनों कन्याकुमारी में मिल जाते हैं। पश्चिम का तटीय मैदान पूर्वी मैदान की तुलना में अधिक सकरा है और इन दोनों तटीय मैदानों का जो निर्माण है वो यहाँ की स्थलाकृतियाँ एक दूसरे से इतनी अलग क्यों हैं, ये भिन्नता हमें देखने को क्यों मिलती है, ये आइए हम इस बारे में पता लगाते हैं कि इनका निर्माण कैसे हुआ और क्या कारण है जो इनकी स्थलाकृतियों में हमें ये भिन्नता देखने को मिलती है। सामान्यतः कोई भी जो तटीय मैदान होता है उसका निर्माण भूगर्भिक हलचल के कारण या भूगर्भिक जो प्रक्रियाएं होती हैं उसके कारण होता है, जिसमें तटीय स्थल का या तो वो तटीय स्थल जो स्थल भाग है उसका तटीय क्षेत्र समुद्र में डूब जाता है जिसे हम निमज्जन कहते हैं, और इसके विपरीत सागर के भीतर नए स्थल का निर्माण होता है जिसे हम उन्मज्जन कहते हैं, उसके ऊपर उठ जाने से। लंबे समय तक देखेंगे कि नदियों के द्वारा जो अवसादों का जमाव किया जाता है इससे भी मैदान का निर्माण होता है। समुद्र तटीय क्षेत्र में जब ये अवसाद जमा किए जाते हैं उसके मुहाने के निकट। और तीसरा, समुद्र का जो जल स्तर है उसमें भी हमें समय के अनुसार बदलाव देखने को मिलते हैं, परिवर्तन होते रहते हैं। इसके माध्यम से भी किसी भी तटीय मैदान का निर्माण होता है। ये जो तीन प्रक्रियाएं होती हैं उनके माध्यम से। तो आइए हम अपने पश्चिमी और पूर्वी तटीय मैदान की जो विशेषताएं हैं उसके संदर्भ पर चर्चा करते हैं। आइए अब हम बात करते हैं पश्चिमी तटीय मैदान की। पश्चिमी तटीय मैदान का जो निर्माण है वो निमज्जन की प्रक्रिया के द्वारा हुआ है, मतलब जमीन के नीचे धंस जाने से, और समय के साथ साथ इसमें अवसादों के जमाव होते गए और अवसादों के जमाव से ये सक्रिय पट्टी के रूप में इस पश्चिमी तटीय मैदान का निर्माण हुआ है। इसकी औसत चौड़ाई जो है वो लगभग चौंसठ किलोमीटर है। ढाल जो है वो बहुत तीव्र है और इसी कारण यहाँ पर जो बहने वाली नदियाँ हैं वो इस मैदान को समानांतर रूप में काटती हैं। ये नदियाँ बहुत छोटी हैं और इनका वेग जो है बहुत स्पीड से बहती हैं। इस कारण से वेग तीव्र है, पानी की अधिक मात्रा है और मार्ग भी इनका छोटा है, छोटी नदियां हैं, छोटे मार्ग से प्रवाहित हो रही है और तीव्र धारा के साथ प्रवाहित हो रही हैं। इसके कारण ये अपने साथ बहुत कम मात्रा में अवसाद लाती हैं और अपने मुहाने पर जमा भी नहीं करती। ये पूरे जो अवसाद हैं वो गहरे समुद्र में नीचे की तरफ चले जाते हैं गहराई में। इसके कारण इसका जो मुहाना है वो हमेशा खुला रहता है इस क्षेत्र का, जिसे हम एस्चुरी के नाम से जानते हैं। इसीलिए हम देखते हैं कि पश्चिमी तटीय मैदान या अरब सागर में जितनी भी नदियां जाकर गिरती हैं वो अधिकतर डेल्टा का निर्माण ना करके एस्चुरी का निर्माण करती हैं।
कारण यही है कि ये छोटी हैं, तीव्र वेग वाली हैं और अपने मुहाने पर अवसादों को जमा न करके समुद्र में गहराई तक नीचे ले जाती हैं। अब हम देखते हैं कि दमन से गोवा तक का जो मैदान है या जो तटीय मैदान है, उसे हम कोंकण का मैदान कहते हैं। दमन से गोवा के बीच का जो तटीय मैदान है, वो कोंकण मैदान के नाम से जाना जाता है। ये वाला आ, मैदान का जो हिस्सा है वो बहुत ज़्यादा कटा फटा है और हम देखेंगे कि मुंबई बंदरगाह की जो स्थिति है वो मैदान के इसी हिस्से में देखने को मिलती है। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं तो गोवा से मंगलूर तक का जो मैदान है वो कर्नाटक या मैसूर के मैदान के नाम से जाना जाता है। फिर आगे बढ़ेंगे तो मैंगलोर से कुमारी अंतरीप या कन्याकुमारी तक का जो मैदान है वो मालाबार तट या मालाबार के मैदान के नाम से जाना जाता है। इस क्षेत्र की माला मालाबार मैदान की हम जो विशेष स्थलाकृति की बात करें तो यहाँ पर केरल के कयाल से आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे, जहाँ पर समुद्र का खारा पानी और नदी का मीठा जल जो है वो मिलता है। ये बैक वाटर या कयाल जो है केरल में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं और इसका निर्माण नदियों के मुहाने पर बालू के जमा हो जाने से होता है। ये पूरा कयाल वाला जो क्षेत्र है मछली पकड़ने और नौकायन के लिए बहुत फेमस है, प्रसिद्ध है। कोच्चि बंदरगाह जो है वो ऐसी ही जगह पर स्थित है इस मैदान के क्षेत्र में। इस क्षेत्र की जो जलवायु है वो उष्ण और आर्द्र है, जो मानव के निवास के लिए बहुत ही अनुकूल है। यहाँ पर हम देखेंगे रबर, सिनकोना, कहवा, गरम मसाले, नारियल और काजू। उष्ण आर्द्र जलवायु होने के कारण इन सभी की खेती जो है वो बहुत अच्छी मात्रा में यहाँ पर की जाती है। साथ ही साथ हम देखेंगे जो इस मैदान का निचला हिस्सा है वहाँ पर गन्ना और धान की खेती होती है प्रमुख रूप से, और जो ऊपरी मैदान है वहाँ पर चाय की खेती की जाती है। हम प्राचीन समय से ही देखते आ रहे हैं कि ये पूरा जो क्षेत्र है वो अरब देशों से समुद्री मार्ग के माध्यम से व्यापार करने के लिए प्रसिद्ध है। इस मैदान का जो उत्तरी भाग है, जिसे हम आ, हमने देखा था कि दमन से गोवा तक विस्तृत है, ये पूरा उत्तरी हिस्सा जो है वो गुजरात के मैदान के नाम से प्रसिद्ध है। और हम देखेंगे इसमें कच्छ और सौराष्ट्र प्रायद्वीप का जो तटवर्ती क्षेत्र है और इसके साथ ही साथ गुजरात का पूरा आंतरिक मैदान भी इसके अंतर्गत शामिल है। इसमें इस क्षेत्र में बनास, माही, साबरमती, नर्मदा और ताप्ती नदियाँ, ये तीनों ही नदियाँ जो है, ये नदियाँ जो है वो बहती हैं।
कच्छ और सौराष्ट्र का जो मैदान है वो अर्धशुष्क है और अर्धशुष्क होने के साथ ही साथ नमकीन और रेतीला है। और वर्षा ऋतु में हम देखेंगे कि ये पूरा क्षेत्र, इस, ये पूरे भाग, ये पूरा भाग जो है वो बाढ़ बाढ़ग्रस्त हो जाता है और बाढ़ बहुत अधिक मात्रा में आ जाने से ये दलदली क्षेत्र के रूप में विकसित हो जाता है। इस पूरे क्षेत्र में खनिज तेल जो है इसके मिलने के बाद हम देखेंगे कि इसका आर्थिक विकास बहुत अधिक तेजी से हुआ है। ये तो हो गई पश्चिमी तटीय मैदान की बात। अब हम चर्चा कर लेते हैं पूर्वी तटीय मैदान पर। पूर्वी तटीय मैदान जो है वो पूर्वी घाट और बंगाल की खाड़ी, इन दोनों के बीच में एक सक्रिय पट्टी के रूप में फैला हुआ है। इसका जो विस्तार है, अभी पहले भी हमने बात की थी कि उत्तर में गंगा ब्रह्म, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के डेल्टा से लेकर दक्षिण में कुमारी अंतरीप तक फैला हुआ है। हमने पश्चिमी तटीय मैदान की बात की थी कि आ, उसका जो निर्माण है वो निमज्जन की प्रक्रिया से, मतलब जमीन के नीचे धंसने की प्रक्रिया से हुआ है। लेकिन आ, जो पूर्वी तटीय मैदान है इसका निर्माण ऊपर उठने की प्रक्रिया या उन्मज्जन के माध्यम से हुई है। इसलिए हम देखेंगे कि इस प्रायद्वीप के इस भाग पर जो जितनी भी बहने वाली नदियां हैं वो बड़ी-बड़ी नदियां अपने अवसाद का जमाव करती हैं और इसी कारण से आ, मैदान का जो ढाल है वो बहुत ही धीमा या मंद है और इस आ, इसके कारण यहाँ पर जो नदियां हैं वो बड़े-बड़े डेल्टा का निर्माण करती हैं। इस मैदान की जो औसत चौड़ाई है वो 160 किलोमीटर से लेकर 480 किलोमीटर के बीच में मिलती है। यहाँ पर अभी जैसा हमने बताया ये बड़ी-बड़ी नदियाँ जो प्रवाहित होती हैं ये अपने मुहाने पर अवसादों का जमाव करती हैं, जिसके माध्यम से यहाँ पर बहुत लंबे चौड़े डेल्टा का निर्माण जो है वो किया गया है, जिसमें प्रमुख रूप से हम बात करें महानदी का डेल्टा, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, कृष्णा, कावेरी, ये सभी नदियाँ जो हैं वो अपने डेल्टा का निर्माण करती हैं। इस तटीय मैदान में हम देखेंगे समुद्री लहरें जो हैं वो अपरदन क्रिया से एक विशाल लैगून झील का भी निर्माण करती है। इस आ, हम इस झील में देखेंगे तो सबसे प्रमुख चिल्का झील से आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे। चिल्का झील जो है वो झींगा मछली के लिए बहुत ही फेमस है और ये झील इसी प्रकार की एक लैगून झील है और आपको पता है कि ये ओडिशा में स्थित है।
चिल्का झील का जो है निर्माण ये डेल्टाई भाग में लहरों के द्वारा बालू के जो टीले हैं, अवसादों के द्वारा समुद्री लहरें जो हैं वो बालू का निक्षेपण इन तटीय क्षेत्रों में करती हैं और समुद्र का जल अंदर प्रवेश कर जाता है और अवसाद के चारों तरफ के घिर जाने से वो झील का मार्ग जो है वो बंद हो जाता है और अंदर जो है वो हमें समुद्री जल, समुद्र का खारा जल देखने को मिलता है। तो ये झील जो है वो क्या कहलाती है? लैगून झील। और लैगून झील जो है, चिल्का झील जो है वो लैगून झील का एक बहुत ही अच्छा और सुंदर उदाहरण है। पूर्वी तटीय मैदान का हम देखते हैं कि उत्तरी भाग ओडिशा राज्य में आता है और यहाँ पर अभी हमने बात की महानदी का विस्तार है। महानदी के द्वारा निर्मित जो विस्तृत और उपजाऊ डेल्टा है ये यहाँ पर हमें मिलता है। चूँकि यहाँ पर नमी बहुत अधिक मात्रा में है, आर्द्रता अच्छी मिलती है, इसलिए यहाँ पर चावल और जूट का उत्पादन किया जाता है। और अभी पहले भी हमने बात की कि जो चिल्का झील है वो झींगा मछली के लिए बहुत ही फेमस है और ये झींगा मछली जो है इसे कई देशों में यहाँ से निर्यात भी किया जाता है। पूर्वी मैदान का जो मध्यवर्ती भाग है वो आंध्र प्रदेश के तटीय हिस्से के अंतर्गत आता है और इसे काकीनाडा का तट कहते हैं, जहाँ पर कृष्णा और गोदावरी नदियाँ जो है वो अपना डेल्टा बनाती। और यहाँ का जो प्रसिद्ध बंदरगाह है वो विशाखापट्टनम बंदरगाह है। अब हम इस तटीय मैदान के दक्षिणी हिस्से में आ जाते हैं तो पूर्वी तटीय मैदान का जो दक्षिणी भाग है वो तमिलनाडु राज्य के तटीय भाग में फैला हुआ है, जिसे कोरोमंडल तट भी कहते हैं। और यहाँ पर इस कोरोमंडल तट में कावेरी और पेन्नार नदियाँ जो हैं वो अपना डेल्टा का निर्माण करती हैं और इस क्षेत्र का प्रमुख बंदरगाह चेन्नई बंदरगाह मैदान के इसी हिस्से पर स्थित है। तो ये हो गई बात आपके पूर्वी और पश्चिमी तटीय मैदान की। अब हम देखते हैं कि आ, इस तटीय मैदान का सांस्कृतिक और आर्थिक महत्व किस प्रकार से है। बच्चों, इस तटीय मैदान का आर्थिक और सांस्कृतिक महत्व ही बहुत है। यदि मैं आपसे पूछूं कि जैसे एक मैदानी क्षेत्र में रहने वाले लोग वो किस प्रकार का आर्थिक क्रियाकलाप करेंगे, तो आपका उत्तर होगा कृषि। ठीक इसी प्रकार यदि मैं आपसे पूछूं कि एक तटीय क्षेत्र में रहने वाले निवासी उनका प्रमुख आर्थिक कार्य क्या होगा, तो ये स्वाभाविक है कि आपका उत्तर होगा उनका सबसे प्रमुख कार्य जो है वो मछली पकड़ने का होगा। तो हम देखेंगे तटीय क्षेत्र में मछुआरे हमको अधिक मिलते हैं जो मछली पकड़ने का कार्य करते हैं और मछली पालन ही यहाँ का किसी भी तटीय क्षेत्र का एक प्रमुख व्यवसाय होता है। और यदि हम अपने भारत के इस पूरे तटीय मैदान की बात करें तो ये बहुत ही उपजाऊ है और मैदान का जो भी चौड़ा हिस्सा है, चौड़ा वाला भाग है, वहाँ पर हम देखेंगे कृषि कार्य भी किया जाता है जिसमें चावल, गन्ना और नारियल की खेती होती है।
इसके अलावा जो यहाँ पर नारियल के साथ-साथ सुपारी, रबर, केले और गरम मसाले जो हैं वो हमारे भारत के तटीय मैदान की एक अलग पहचान जो है वो प्रस्तुत करते हैं। साथ ही साथ इन तटीय भागों में जो पहाड़ी ढाल हैं, इन पहाड़ी ढलानों पर बागानी कृषि की जाती है और बागानी कृषि में काजू है, कॉफ़ी है, चाय और साथ ही साथ गरम मसाले भी जो हैं वो इनके बगीचे लगाए जाते हैं, बागान लगाए जाते हैं और इनकी कृषि होती है। तटवर्ती क्षेत्रों में हम देखेंगे नमक का उत्पादन किया जाता है और बड़े पैमाने पर नमक को तैयार करने का कार्य किया जाता है और साथ ही साथ मछली पकड़ने का कार्य यहाँ पर वृहद पैमाने पर होता है। जहाँ पर भी नदियाँ समुद्र से मिलती हैं वहाँ पर मीठा पानी जो है वो खारे पानी से मिलता है। तो जो मछलियाँ खारे पानी में मिलती हैं और कुछ मछलियाँ मीठे पानी में मिलती हैं, ये दोनों ही प्रकार की मछलियाँ जो हैं वो इस क्षेत्र में बहुतायत मात्रा में पाई जाती हैं। तो हम देखेंगे मछली पकड़ने के साथ-साथ जो संबंधित उद्यम हैं, जैसे मछली को सुखाकर डिब्बे में बंद करना, मछली से तेल निकालने का काम और इससे संबंधित जितने भी व्यवसाय हैं वो इस पूरे क्षेत्र में विकसित अवस्था में देखने को मिलते हैं। और साथ ही साथ गुजरात का जो तटीय क्षेत्र है वहाँ पर मोती और इस मोती के उत्पादन के लिए विशेष रूप से सीप का पालन यहाँ पर किया जाता है। खनिज पदार्थों की दृष्टि से तो ये महत्वपूर्ण क्षेत्र है ही। इन तटवर्ती क्षेत्रों में हम देखेंगे कि जो बहुमूल्य खनिज है, हमने इसके पहले भी बात की थी जब हम खनिज संपदा की चर्चा किए थे कि केरल की रेत में मोनोजाइट जो है वो बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बहुमूल्य खनिजों में हम बात करें तो मोनोजाइट है, इल्मेनाइट है, जिरकॉन है, रूटाइल है और सिलेमेग्नाइट, ये सभी महत्वपूर्ण खनिज भी इन पूरे तटीय क्षेत्र में मिलते हैं। साथ ही साथ हमें पता है कि ये सभी जो खनिज हैं वो वर्तमान ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत की जब हम बात करते हैं तो परमाणु ऊर्जा के विपुल भंडार के या विपुल स्रोत के भंडार के रूप में ये हमें यहाँ पर मिलते हैं। तट के निकट ही हम देखेंगे खनिज तेल के भी पर्याप्त भंडार हैं, परमाणु स्रोत के रूप में तो ये हमें मिलते ही हैं और साथ ही साथ यहाँ पर खनिज तेल का भी विपुल भंडार हमें मिलता है। और भारत का यदि हम सबसे बड़ा तेल क्षेत्र यदि इस बारे में चर्चा करें तो हमें पता है मुंबई हाई और कावेरी खनिज तेल जो है वो खनिज तेल के सबसे बृहद भंडार हैं भारत में।
व्यापारिक दृष्टि से भी ये मैदान महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत के जितने भी बड़े-बड़े जो बंदरगाह हैं, चाहे हम कांडला बंदरगाह की बात करें, हम मुंबई बंदरगाह की बात करें, कोच्चई है, आ, कोच्चि है, तिरुवनंतपुरम है, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, ये सभी बड़े बंदरगाह जिसके माध्यम से व्यापार किया जाता है, वस्तुओं का आयात और निर्यात किया जाता है, इसके दृष्टिकोण से तो ये तटीय मैदान महत्वपूर्ण है ही, क्योंकि ये सभी बंदरगाहों की स्थिति इस तटीय मैदान में देखने को मिलती है। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसका ऐतिहासिक महत्व भी बहुत ज़्यादा है। ऐतिहासिक सांस्कृतिक केंद्र तो है ही और धार्मिक महत्व भी है, क्योंकि जितने भी आ, जो हम रामेश्वरम जैसे तीर्थ स्थान की बात करें या सांस्कृतिक केंद्र के रूप में कन्याकुमारी है, कांचीपुरम है, मदुरई है, और ये सभी जो हैं वो इसी तटीय मैदान पर ही स्थित हैं। इसलिए दोनों तटों के सहारे जो हम देखेंगे कि आने वाले अरबी, पुर्तगाली, डच और फ्रांसीसी जो व्यापारी हैं, इन्होंने अपना व्यापारिक केंद्र इसे बनवाया था या उनके व्यापारिक केंद्र के रूप में ये प्रमुख रूप से विकसित हुआ था। अब चूंकि ये तटीय मैदान प्राकृतिक दृष्टिकोण से, प्राकृतिक सौंदर्य के दृष्टिकोण से तो बहुत धनी ही, ही है और साथ ही साथ हमें पता है कि जो तटीय जलवायु होती है वो एक सम जलवायु वाला क्षेत्र होता है जो मानव निवास के बहुत अनुकूल होता है, इसलिए ये स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण है। जहाँ पर बड़ी संख्या में प्रत्येक वर्ष हम देखेंगे कि लाखों या करोड़ों की संख्या में पर्यटक यहाँ पर घूमने आते हैं और यहाँ पर मानव की बसाहट जो है, जनसंख्या की सघन बसाहट हमें देखने को मिलती है।
आइए हम देखते हैं कि समुद्र किनारे लोगों का जीवन कैसे होता है। इसके लिए हम भारत की मुख्य भूमि और जो द्वीप समूह दोनों को मिलाकर लगभग 7500 किलोमीटर लंबी तट रेखा है। इन तट पर कई गांव बसे हैं, जिसमें आज हम एक गांव में चलते हैं जो केरल राज्य के मालाबार तट पर बसा हुआ है, जिसका नाम है धर्मदम। इस समुद्र के किनारे नारियल के पेड़ों से घिरा हुआ है पूरी तरह से। यहाँ पर मुख्य रूप से हिंदू, मुस्लिम और ईसाई तीनों समुदाय के लोग रहते हैं। प्राचीन समय में देखेंगे दूर-दूर के देशों के साथ समुद्री मार्गों से यहाँ व्यापार होता था और साथ ही साथ धर्म, संस्कृति और लोगों से परस्पर मेल मिलाप भी होता था। इसी कारण पश्चिमी तट पर ही ईसाई और इस्लाम धर्म का प्रभाव सबसे अधिक पड़ने लगा। समुद्र किनारे बसे होने के कारण स्वाभाविक है कि यहाँ के लोग सबसे अधिक कार्य जो है वो मछली पकड़ने का कार्य करते हैं। यहाँ पर मछली के अलावा समुद्र से प्राप्त जो जीव हैं जैसे सीप, घोंघा, ये भी पकड़े जाते हैं। यहाँ नारियल के पेड़ हमें बहुतायत में दिख रहे हैं, जिससे हर हिस्से का प्रयोग जो है किया जाता है। जैसे कि यहाँ नारियल के तेल से खाना भी पकाया जाता है। साथ ही साथ नारियल की छाल से जो रस्सी है वो बनाई जाती है और उस रस्सी का प्रयोग अलग-अलग उपयोग के लिए किया जाता है। पेड़ के जो तने का उपयोग है, यहाँ लोग झोपड़ी और भवन निर्माण के लिए करते हैं, लेकिन अभी वर्तमान समय में प्रायः सभी के घर जो है वो पक्के हो गए हैं। पहले के समय में इन तनों का जो उपयोग है वो घर की खपरेल को सहारा देने के लिए भी किया जाता था। लोग यहाँ पर मछली पकड़ने के अलावा धान की खेती भी करते हैं। यहाँ सब्जियाँ जैसे कि कद्दू, तरबूज आदि फल भी उगाए जाते हैं, जिन्हें यहाँ के गांव के ही स्थानीय बाजार में बेच दिया जाता है। यहाँ केले भी बहुतायत में उगाए जाते हैं और लोग यहाँ पर केले के पत्तों पर ही भोजन करते हैं। समुद्र तट पर लोग सैर के लिए आते हैं। पर्यटन का ये एक प्रमुख केंद्र होता है, इसलिए यहाँ पर पर्यटन भी बहुत ज़्यादा विकसित अवस्था में है। यदि हम कुछ परिवारों की यहाँ बात करें तो समुद्र तट पर हमें कुछ छोटे मछुआरे और बड़े मछुआरे भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ज़मीन से समुद्र की तरफ़ रात में हवा चलती है इन तटों पर, जिसके सहारे लोग नाव समुद्र में जाती है और दोपहर में जब उल्टी दिशा से हवा चलने लगती है समुद्र से ज़मीन की ओर, तब उन हवाओं के सहारे ही ये मछुआरे वापस किनारे की तरफ़ लौट आते हैं। कट्टू मरम नाव में पाल, जाल आदि मजबूती से बाँध दिए जाते हैं ताकि वे लहरों में ना बह जाएँ। फिर कई लोग मिलकर उसे पानी में ढकेलते हैं और समुद्र में थोड़ी दूर जाने के बाद इस पाल को खोल दिया जाता है। अभी हमने कहा कट्टू मरम, तो ये कट्टू मरम क्या है? ये पाँच या सात लकड़ी के लंबे लट्ठों को रस्सी से बाँध कर बनाई जाती है। बस इसी के सहारे मछुआरे जो है वो समुद्र में उतरते हैं। इसे समुद्र के ही किनारे पाल की छांव में बढ़ई कुल्हाड़ी से बनाता है और प्रायः जो अधिकांश छोटे मछुआरे होते हैं ये इसी कट्टू मरम की सहायता से ही मछलियाँ पकड़ते हैं। लेकिन इससे एक नुकसान ये होता है कि इसे बहुत अधिक दूरी तक समुद्र में नहीं ले जाया जा सकता। नाव की तुलना में कट्टू मरम जो है वो समुद्र में कम दूरी तक जा पाता है। समुद्र में नाव चलाना बड़ी मेहनत का काम होता है, जैसे लगातार पतवार चलाना, पाल को हवा की दिशा के अनुसार घुमाना या भारी भारी जालों को खींचना कोई आसान काम नहीं होता।
लेकिन हम ये कहें ये मेहनत का काम तो है ही और मेहनत के साथ ही साथ समुद्र में मछली पकड़ना एक जोखिम भरा भी होता है, क्योंकि जब मछुआरे समुद्र में जाते हैं तो उनके आ, उनका जो वापस लौटना है वो निश्चित नहीं रहता, क्योंकि कभी भी अचानक समुद्र में तूफान या चक्रवात जैसी अगर स्थिति बन गई तो वो नाव जो है वो तूफान में फंस सकती है और या फिर किसी चट्टान से टकरा कर उसे नुकसान हो सकता है या किसी आदमखोर मछली के भी शिकार हो सकते हैं। समुद्र तटों में जो मछलियाँ पकड़ी जाती हैं, हालाँकि जो छोटे मछुआरे होते हैं वो कम मछलियाँ पकड़ पाते हैं और जो बड़े मछुआरे होते हैं वो अधिक मछलियाँ पकड़ पाते हैं और ये इन मछलियों को बर्फ में डालकर सुरक्षित रखते हैं और उसके बाद इसे दूर-दूर के शहरों में बेचते हैं और अधिकतर ये विदेशों में बेचकर भी इसे खूब रुपए कमा लेते हैं। जनवरी फरवरी के महीनों में प्रायः समुद्र में मछलियाँ कम मिलती हैं और मई से जून से सितंबर के बीच में समुद्रों में खूब मछलियाँ जो है वो पकड़ी जाती हैं। अभी हमने कहा था बड़े और छोटे मछुआरे, तो जिस प्रकार यदि हम मैदानी क्षेत्र में कृषकों की बात करें तो छोटे, मध्यम और बड़े किसान होते हैं और मजदूर होते हैं, ठीक उसी प्रकार मछुआरे भी होते हैं। ये जो मछुआरे होते हैं, छोटे मछुआरे, ये कट्टूमरम या नाव और जाल जो है वो इनके पास नहीं होते, या होते भी हैं तो कट्टूमरम जैसी छोटी नावों में ही ये जाल लगाकर मछलियां पकड़ते हैं। लेकिन जो बड़े मछुआरे होते हैं उनके पास आधुनिक जाल होते हैं, बड़ी-बड़ी नावें होती हैं, मशीन चलित नाव होते हैं और बड़े जाल होने के कारण ये अधिक मात्रा में मछलियां जो है वो पकड़ पाते हैं। अभी वर्तमान समय में अब मशीन युक्त जो नाव जिसे ट्रॉलर कहा जाता है, इसके लिए इसे और सरकार के द्वारा प्रोत्साहन दिया जा रहा है मछुआरों के लिए और सरकार की तरफ से इसमें इसे खरीदने के लिए सब्सिडी भी दी जाती है। लेकिन इसमें भी है कि जो छोटे मछुआरे होते हैं वो इन्हें कम ही मात्रा में खरीद पाते हैं, लेकिन जो बड़े मछुआरे होते हैं वो इन्हें खरीद लेते हैं। और चूँकि जब बड़े मछुआरे इसे खरीदते हैं तो मजदूरी जो है वो कम लगती है, क्योंकि कम मजदूरों की सहायता से वो मछली को पकड़ सकते हैं। जो परंपरागत नाव में कट्टू मरम में लगभग 50 से 60 लोगों के काम कराने की जरूरत होती थी, वो अब सिर्फ 6 से 7 लोगों की आवश्यकता से ही जो है वो मछलियां पकड़ सकते हैं, जिससे उन्हें अधिक फायदा होता है, अधिक मात्रा में वो मछलियां पकड़ते हैं और उनकी बचत भी जो है वो बहुत अधिक होती है। इसका दूसरा फ़ायदा ये है कि जब समुद्रों में तेज हवाएँ चलती हैं तो ये ट्रॉलर जो है, ये आसानी से अंदर प्रवेश कर जाता है। चाहे वो ऊँची लहरें उठ रही हों, तब भी ये नाव जो है वो समुद्र में जा सकती है। अब जब गाँव के पास समुद्र में मछली कम हो जाती है तो ये जो ट्रॉलर है या मशीन युक्त जो नाव होती है, ये समुद्र में अंदर या दूर दूर तक भी जाकर मछलियाँ पकड़ सकती है। तट से लगभग तीन से चार किलोमीटर की दूरी पर हम देखते हैं कि झींगा मछली मिलती है और पिछले 20-25 वर्षों के दौरान विदेशों में इन मछलियों की मांग जो है वो बहुत अधिक बढ़ी है। जो बड़े-बड़े व्यापारी होते हैं वो मछुआरों से इन झींगा मछलियों को खरीदकर कारखानों में ले जाते हैं और वहाँ उन्हें साफ करके नमक के साथ पानी में उबालते हैं और उसे बर्फीले कमरों में रखकर बर्फ सा जमा देते हैं और फिर विदेशों में जब इन्हें बेचा जाता है तो उन्हें इनकी अच्छी कीमत मिल जाती है। हाँ, शुरुआत में जो मशीन युक्त नाव होती ट्रॉलर, वो तो लगभग 10 से 12 किलोमीटर दूर जाकर मछलियाँ पकड़ लेती थी, लेकिन जब झींगे की मांग बढ़ी है तो अब स्थिति बदलने लगी है और लोग जो हैं वो तीन से चार किलोमीटर की दूरी पर ही जो ये झींगा मछलियाँ मिल जाती हैं तो उन्हें तीन से चार किलोमीटर के अंदर ही इन मछलियों को पकड़कर अधिक से अधिक लाभ कमाने की कोशिश करते हैं। जैसे जैसे ये ट्रॉलर का उपयोग बढ़ा है वैसे वैसे हम देख रहे हैं कि इन तटों पर जो छोटे मछुआरे हैं उनमें वो कम मात्रा में उन्हें मछलियाँ जो है वो मिल पाती हैं। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ भी तटीय क्षेत्र में भी जो जनजीवन है वो अलग-अलग, उसमें भी विषमता देखने को मिल रही है। कुछ छोटे मछुआरे, कुछ बड़े मछुआरे, और इनका जीवन भी उसी पर आधारित हो रहा है जो उनके, चूँकि इनका मुख्य व्यवसाय ही जो है वो मछली पकड़ना है। और यहाँ पर उनके पास जो उन्नत किस्म का, जैसे हमने कट्टू मरम की बात करी, उससे बड़ा जो छोटा नाव है और फिर उससे बड़ा अब आधुनिक जो मशीन युक्त नाव होती है जिसे ट्रॉलर कहा जाता है, इसके उपयोग से जो अलग-अलग मछुआरे होते हैं उनसे उन्हें मछली की मात्रा मिलने में और उसके आधार पर उनके लाभ में जो है वो विषमता मिलती है। लोगों की जनजीवन में यहाँ पर हमें विषमता देखने को मिल रही है। तो हमने देखा कि तट पे रहने वाले लोग जो हैं वो अपना जीवन यापन कैसे करते हैं और कैसे अपनी आजीविका को चलाते हैं। और अब वर्तमान समय में भी ट्रॉलर के विकास हो जाने से इनका जनजीवन जो है वो किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है।